Hello friend, welcome to my YouTube channel. आज का वीडियो ये है गोपाल कृष्ण गोखले के राजनीतिक विचार। गोपाल कृष्ण गोखले भारतीय राजनीति के महान उदारवादी नेता थे, व्यावहारिक आदर्शवादी और राजनीतिक गुरु थे, जिन्होंने तत्कालीन भारतीय राजनीति और प्रशासन में कार्मिक सुधारों का पक्ष लिया। तो ये कार्मिक सुधारों के पक्ष में थे तथा एकाएक स्वशासन को ये क्या मांगते थे, स्वशासन की मांग को व्यावहारिक माना इन्होंने। अंग्रेजों की न्याय प्रियता और समुचित आचरण आचरणशीलता के प्रति उनकी अपनी निष्ठा इतनी अधिक थी कि वह यह मानने के लिए तैयार न थे कि भारत में अंग्रेज अधिकारियों को सुधार कर सकना संभव नहीं। सार्वजनिक जीवन का वे आध्यात्मिकरण करना चाहते थे। उनकी धार्मिक प्रवृत्ति और साधुवृत्ति के कारण ही महात्मा गांधी ने उन्हें अपना राजनीतिक गुरु माना। गांधी जी उन्हें पुण्यात्मा गोखले कहा करते थे। जो गोखले की राजनीतिक विचार हैं उनके निम्नलिखित विशेषताएँ हैं। नंबर एक हो गया ब्रिटिश उदार उदारवाद में गहरी आस्था। गोखले की ब्रिटिश उदारवाद में गहरी आस्था थी। उनका अंग्रेज नीति सॉरी अंग्रेज जाति रेस की न्यायप्रियता में पूर्ण विश्वास था। वे ब्रिटिश राजनीतिक व्यवस्था के लोकतांत्रिक मूल्यों, कानून का शासन, सीमित सरकार के सिद्धांत तथा न्याय प्रणाली को भारत में स्थापित करने के पक्ष में थे। उनका विश्वास था कि भविष्य में ब्रिटेन में ऐसा राजनीतिक वातावरण बनेगा जो भारतीयों के साथ न्याय करेगा। उनका यह भी विश्वास था कि जैसे जैसे भारतीयों में राजनीतिक जागरूकता आएगी तथा स्वशासन के योग्य बनेंगे, वैसे ब्रिटिश सरकार उनके स्वशासन उनको स्वशासन प्रदान कर देगी। तो गोखले के गो, गोपाल कृष्ण गोखले का जो ब्रिटिश उदारवाद में क्या थी, उनकी गहरी आस्था था। उनका जो मानना था कि उनका ये विश्वास था कि जो अंग्रेज हैं उनकी न्याय प्रियता में उनका पूर्ण विश्वास है। वो ब्रिटेन की जो राजनीतिक व्यवस्था थी, लोकतांत्रिक मूल्य और कानून का शासन और सीमित सरकार सिद्धांत और न्याय प्रणाली को भारत में स्थापित करने के पक्ष में थे। उनका विश्वास था कि भविष्य में ब्रिटेन में ऐसा राजनीतिक वातावरण बनेगा कि जो भारत को न्याय प्रदान करेगा। उनका यह विश्वास था कि जैसे जैसे भारतीयों में राजनीतिक जागरूकता आएगी वो स्वशासन के योग्य बनेंगे और ब्रिटिश सरकार क्या करेगी, उनको स्वशासन प्रदान करेगी। दूसरा हो गया ब्रिटिश शासन और पाश्चात्य शिक्षा के समर्थक। गोपाल कृष्ण गोखले ब्रिटिश शासन को भारत के लिए वरदान मानते थे। उनका मानना था कि ब्रिटिश ब्रिटिश शासन के अंतर्गत ही भारतीय राजनीतिक, सामाजिक, शैक्षणिक तथा आर्थिक सुधारों को प्राप्त किया कर सकता है। पाश्चात्य शिक्षा को तो भारत के लिए क्या मानते थे, लाभदायक मानते थे। उनका मानना था कि इससे भारतीयों को सभी प्रकार के परंपरागत बंधनों, अंधविश्वासों तथा अज्ञान के अंधकारों से मुक्ति मिलेगी। इसी इससे वे स्वतंत्रता, समानता और भ्रातृत्व के प्रजातांत्रिक मूल्यों के प्रसार प्रसार में सहायक मानते थे। इसलिए उन्होंने अंग्रेजी के अधिकाधिक प्रचार प्रसार का समर्थन किया। सुदृढ़ राष्ट्रीय चरित्र और राष्ट्रीय एकता के समर्थक। किसी भी समाज या राष्ट्र की उन्नति इस बात पर निर्भर करती है कि वहाँ के लोगों का चरित्र कितना उच्च कोटि का है। यदि लोगों में राष्ट्र के प्रति त्याग, बलिदान, समर्पण, कठोर परिश्रम, ईमानदारी, कर्तव्यपरायणता, नैतिक, बौद्धिक व शारीरिक दृष्टि से बलशाली आदि गुण विद्यमान है तो क्या होगा? सुदृढ़ राष्ट्र का निर्माण हो सकता है। गोखले राष्ट्रीय एकता के क्या थे? प्रबल समर्थक थे। उनका मत था कि हिंदू मुस्लिम एकता से ही देश की जनता का कल्याण संभव है। इनके बीच भाईचारे से राष्ट्रीय एकता को प्राप्त किया जा सकता है। उनका कहना था कि भारत में बढ़ती सांप्रदायिकता के कारण हमारा भविष्य अंधकारमय हो गया है। तो वे सुदृढ़ राष्ट्रीय चरित्र और राष्ट्रीय एकता के समर्थक भी थे। गोपाल कृष्ण गोखले। ब्रिटिश शासन के अंतर्गत ही स्वशासन की मांग। गोखले ब्रिटिश शासन को भारतीयों के हित में ईश्वरीय वरदान मानते थे। उनका तर्क था कि अभी भारतीय शासन में जो दोष उत्पन्न हुए हैं, उन्हें ब्रिटिश शासन के माध्यम से दूर किया जा सकता है। तो उनका ये मानना था कि जो ब्रिटिश तो वो ब्रिटिश शासन को भारतीयों के हितों में ईश्वरीय वरदान मानते थे। उनका तर्क था कि भारतीय शासन में जो दोष हैं वो ब्रिटिश शासन के माध्यम से ही दूर किया जा सकता है। गोखले का कहना था कि अभी भारतीय स्वशासन नहीं चला सकते, क्योंकि उन्हें शासन करने का अनुभव नहीं है अथवा भारत का हित केवल इसी में है कि ब्रिटिश साम्राज्य की छत्र छाया में स्वशासन की स्थापना की जा, जाए। स्वशासन संवैधानिक साधनों में गहरी आस्था थी गोखले की। गोपाल कृष्ण गोखले राजनीतिक उद्देश्य की प्राप्ति हेतु संवैधानिक साधनों एवं शांतिपूर्ण आंदोलनों के पक्षधर थे। यद्यपि गोखले इन साधनों का क्रांतिकारी एवं उग्रवादी विचारधारा के लोगों ने व्यापक के द्वारा व्यापक विरोध किया गया। गोखले के जो शांतिपूर्ण व संवैधानिक आंदोलन का उग्रवादियों द्वारा क्या किया गया विरोध किया गया, फिर भी गोखले अपने विचारों से पीछे नहीं हटे। उनका कहना था कि संवैधानिक साधनों के द्वारा ही ब्रिटिश जनता की सहानुभूति तथा सहयोग पर्याप्त प्राप्त किया जा सकता है। तीस, उसके बाद हो गया कार्मिक सुधारों के पक्षधर। तो गोपाल कृष्ण गोखले थे कार्मिक सुधारों के धीरे धीरे सुधार सुधार के पक्षधर थे। गोपाल कृष्ण गोखले राजनीति एवं प्रशासन के क्षेत्र में कार्मिक सुधारों के पक्षधर थे। वे भारत में ब्रिटिश शासन से राजनीतिक, आर्थिक, शैक्षणिक और प्रशासनिक क्षेत्रों का अनुभव प्राप्त करने के इच्छुक थे। वे भारत में सुधारों की योजना को तब तक अधूरा मानते थे जब तक कि भारतीय राजनीति व प्रशासन के क्षेत्र में परिपक्व न हो जाए। तो वे मानते थे कि वे भारतीय सुधारों की योजना तब तक अधूरा मानते थे कि जब तक क्या न हो जाए, भारतीय एवं प्रशासन के क्षेत्र में जो भारतीय हैं वो परिपक्व न हो जाए। गोखले ने समय समय पर अंग्रेजों के सामने सुधारों की व्यापक योजना प्रस्तुत की। वे चाहते थे कि प्रशासन एवं राजनीति में अधिक से अधिक भाग, भारतीयों की भागीदारी सुनिश्चित होनी चाहिए, जिससे भारतीयों को प्रशिक्षण प्राप्त हो सके। उन्होंने इस बात का भी विरोध किया कि प्रशासन के महत्वपूर्ण पदों पर भारतीयों के स्थान पर अंग्रेजों को नियुक्त किया जा रहा है। उनका मत था कि अंग्रेज अधिकारी भारतीय समस्याओं और परिस्थितियों को नहीं जानते हैं। उनका ये मानना था कि भारतीयों को महत्वपूर्ण पद पर किनको भारतीयों के स्थान पर अंग्रेज़ों का ही नियुक्त नहीं किया नहीं होना चाहिए, जो कि किया जा रहा था उस समय। उनका ये मत था कि जो अंग्रेज़ अधिकारी हैं वो भारतीय समस्याओं और परिस्थितियों को नहीं जानते। गोखले की यह धारणा थी कि विधान परिषदों, सेना, अस्थायी स्वशासनों, राजस्व प्रशासन व अन्य जनप्रतिनिधि प्रतिनिधित्व की संस्थाओं में भारतीयों का प्रतिनिधित्व बढ़ाया जाए। इस तरह जब राजनीतिक एवं प्रशासन के क्षेत्र में भारतीयों का प्रशिक्षण पूरा हो जाए, तब अंग्रेज़ स्वतः ही शासन भारतीयों के लिए छोड़ देंगे। उसके बाद हो गया स्वदेशी आंदोलन का समर्थन, लेकिन बहिष्कार का विरोध। गोपाल कृष्ण गोखले स्वदेशी आंदोलन के प्रबल समर्थक थे। इससे देश की आर्थिक स्थिति में सुधार आएगा, साथ ही देशभक्ति एवं राष्ट्रीय एकता को प्रोत्साहन मिलेगा। वो क्या थे? स्वदेशी आंदोलन के समर्थक थे। उनका ये मानना था कि इसमें क्या हो गया, स्वदेशी अपनाने से आर्थिक स्थिति सुधरेगी, देश की और देशभक्ति और राष्ट्रीय एकता को प्रोत्साहन मिलेगा। उन्नीस सौ एक में पाँच के कांग्रेस के बनारस अधिवेशन में स्वदेशी आंदोलन की आवश्यकता पर बल दिया। उनका मानना था कि कुटीर उद्योगों का पुनरुत्थान करके स्वदेशी वस्तुओं के अपनाने से जन सामान्य में त्याग की भावना विकसित होगी तथा वे राष्ट्रीय उद्देश्यों की प्राप्ति हेतु, प्राप्ति में सहयोग देने हेतु आगे आएँगे। गोखले बहिष्कार के आंदोलन के अव्यावहारिक मानते थे। बहिष्कार का विरोध आंदोलन को क्या मानते थे? अव्यावहारिक मानते थे, जिससे भारतीयों में विदेशियों के प्रति घृणा और प्रतिशोध की भावना में वृद्धि होगी। उसके बाद हो गया मानवतावाद तथा प्रजातांत्रिक मूल्यों में गहरी आस्था। तो गोखले को मानवीय मूल्यों तथा प्रजातंत्र के महान आदर्शों, स्वतंत्रता हो गया, समानता हो गया एवं बंधुत्व में गहरी आस्था थी। वे एडमंड बर्क की पुस्तक Reflection on the French Revolution से बहुत प्रभावित थे। गोखले महान उदारवादी थे। उनका मानना था कि संपूर्ण विश्व में नैतिक सिद्धांतों और मानवीय मूल्यों की प्रतिष्ठा है। साम्राज्यवादी शक्तियों, शक्तियाँ भी अपने उपनिवेशों की जनता के साथ समानता एवं मानवतावादी व्यवहार करे हुए सभी प्रकार के भेदभाव का, सभी प्रकार के भेदभाव का विरोध किया करते थे, सॉरी, विरोध किया करते थे। प्रेस की स्वतंत्रता पर रोक लगाए जाने पर उन्होंने ब्रिटिश सरकार की आलोचना की। तो मानवतावादी और प्रजातांत्रिक मूल्यों में उनकी गहरी आस्था थी। तो ये वीडियो हो गया गोपाल कृष्ण गोखले के राजनीतिक विचार के बारे में हो गया ये वीडियो और उनके क्या विशेषताएँ राजनीतिक विचार की। Thanks for watching this video. If you like this video please subscribe my channel and like, share and comment on this video.